Hello Students, Welcome to Maths Class Students, आज हम आपको Maths में Chapter 4, Before, After and Between करवाएंगे Before, Before means क्या होता है? Before means होता है पहले After means बाद में और Between means होता है बीच में यानि कि आपको पताना है कि एक नमबर से पहले क्या आता है? एक नमबर के बाद क्या आता है और उनके बीच में क्या आता है? जैसे कि नमबर लाइन देखें, आपने देखा कि 1 से पहले क्या आया? 1 से पहले आया? 0 और 1 के बाद क्या आया? 1 के बाद आया? 2 लेकिन 1 और 3 के बीच में क्या आएगा? 1 और 3 के बीच में आएगा? 2 ओके students, चलिए आगे देखते हैं, look at number 12 नमबर 12 देखें, number 12 कौन सा? ये बाद, just number comes, which number comes just before 12? which number comes? सबसे पहले before समझे, before means होता है, पहले, before means क्या होता है? पहले तो आपको ये ध्यान रखना है, कि before means होता है, पहले यानिकि 12 से पहले क्या आएगा? 12 से तुरंत पहले क्या आएगा? तो ये आपने number 9 में देखें, 12 दे रखा है इनोंने, तो 12 से पहले इनोंने क्या दिया? 12 से पहले दिया है इनोंने? 11, यानिकि 12 से पहले 11 आएगा, तो answer होकास का number 11, फिर आता है, which number comes just after 12? फिर पुछाएगा कि 12 के बाद क्या आएगा? आफ्टर मेंस होता है, बाद में, आफ्टर मेंस, बाद में, फिर 12 के बाद क्या आएगा? 12 के बाद आएगा 13, 12 के बाद 13, तो answer आएगा number 13, फिर देखा look at numbers 17 and 19, अब इनोंने का है कि आप 17 और 19 का number देखिए, देखे 17 और 19 का ये तोनों number देखिए, which number comes between 17 and 19, कि 17 और 19 के बीच में, between का मतलब होता है, बीच में, क्या होता है, बीच में, कि 17 और 19 के बीच में क्या आएगा? तो 17 और 19 के बीच में लोने क्या दिया है, 18, क्या दिया है, 18, तो 17 और 19 के बीच में आएगा number 18, टीन। ओकेश्ट्रेंट्स, I hope यह आपको समझ में आया होगा। आगे देखते हैं। Look at the number line and write the answer in the box. आपको यह number line देखनी है, और जो यह box ने रखें, इनमें आपको इनके answer लिखने हैं। पहले तरकें नहीं नहीं, What comes just before? कि before से पहले क्या आएगा। तो आपको बताना है कि before से पहले, मैंने आपको बताया कि before means meaning होता है पहले, कि पहले क्या आएगा। तो 12 से पहले क्या आएगा। आपको भी मैंने पीछे बताया था कि 12 से पहले आता है 11, 1, 4, 14, तो 14 से पहले क्या आता है देखिए इस लाइन में देखिए 14 नमबर है 14 से पहले इनोंने क्या आदिया 13, तो क्या आया 13, 9, 9 से पहले क्या आदिया इनोंने 8, तो 9 से पहले 8 आएगा, 20, 20 से पहले क्या दिया 19, तो 20 से पहले 19 आएगा। फिर तो what comes just after, after means, बाद में, कि तुरत बाद क्या आएगा, देखे 7, 7 के बाद क्या आता है, 7 के बाद आ दिया है, 8, यह तो counting है, normal counting है, आप खुद समझ जाएंगे, कि 7 के बाद आता है, 8, 15 के बाद, 16, 15 के बाद आएगा, 16, 10, 10 के बाद दिया है, 11, यानिकि 10 के बाद 11 आए आएगा, what comes between, बीच में क्या आएगा, 12 और 14 के बीच में क्या आएगा, तो देखे 12 और 14 के बीच माएगा, 13, normal counting है, 12, 13 and 14, 15 और 17 के बीच माएगा, 16, 15, 16, 17, 9 और 11 के बीच माएगा, 10, 9, 10, 11, 13 और 15 के बीच माएगा, 14, 13, 14 और 15, orchestrants, आगे देखते हैं, once the concept of back counting is clean, you can do these questions without using number line, once the concept of back counting, यदि आपकी back counting, आपको समझ में आ गई है, वो concept आपके बिल्कुल clear है, तो आप बिना number line के भी, ये question कर लोगे, अगर आपको समझ में back counting आ गई है, तो आप उसके बेगार भी ये question कर लेंगे, let's continue with before, after and between with bigger numbers, अब हम बड़े number के back counting करेंगे, बड़े number से अब हम continue शुरू करेंगे, before, after and between, देखे फिलिंदा गोंगे, boxes as instructed, what comes just before, आपको बताना है कि इसके तुरंच पहले क्या आएगा, 19 से पहले क्या आएगा, 19 से पहले 18, 28 से पहले 27, 34 से पहले 33, 40 से पहले 39, 47 से पहले 46, 24 से पहले, 23, 31 से पहले 30, 38 से पहले 37, 43 से पहले 42, 50 से पहले 49, यह होती है आपकी, आपके before, ओके, आगे देखते हैं, what comes just after, after means कि तुरंच बाद क्या आएगा, आपको बताया, मैं बार-बार बता रहे हूँ कि before means पहले, after means बाद में और between means बीच में, यह चीज़ मैं आपको बार-बार समझा रहे हूँ तो देखें, 8 के बाद क्या आगा, 9, 12, 13, 18, 19, 25, 26, 29, 30, 32, 33, 36, 37, 39, 40, 44, 45, 48, 49, फिर आता है what comes between, between यानि के बीच में, कि 9 और 11 के बीच में क्या आएगा, 10, 13 और 15 के बीच में, 14, 19, और 21 के बीच में, 20, 24 और 26 के बीच में, 25, 28, और 30 के बीच में, 29, 32, और 34 के बीच में, 33, 37, और 39 के बीच में, 38, 39, और 41 के बीच में आएगा, 40, 44, और 46 के बीच में आएगा, 45, 48, और 50 के बीच में आएगा, 49, orchestrants, यह आपका book work है, सभी बच्ची इस book work को complete करेंगे, समझेंगे, और rough copy में करने की इनकी practice करेंगे, Thank you.